नमस्कार, मैं अमरजीत कुमार, स्वागत है आप सभी को Gyan For Exam YouTube channel पे। आशा करेंगे आप सभी अच्छे होंगे और आप लोग भी अपनी तैयारी में लगे होंगे। आज आप यहाँ पर देख रहे होंगे, आज हम लोग बात करेंगे बिहार दरोगा Mains एग्जाम से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें। आ, जैसा कि आपको पता होगा कि बिहार दरोगा प्री का एग्ज़ाम हाल फिलहाल में ही अभी हुआ है और उससे संबंधित अब आगे जो है उसका मेंस एग्ज़ाम और उसके बाद जो होती है पीटी की एग्ज़ाम होती है, यानी कि फिजिकल टेस्ट एग्ज़ाम होता है। तो हमारा प्री एग्ज़ाम जो है ऑलरेडी कंडक्ट कराया जा चुका है और इसके बाद जो एक फेज होता है बिहार दरोगा में सिलेक्शन के लिए वह होता है मेंस एग्ज़ाम। मेंस एग्ज़ाम के बाद जो एक प्रोसेस होता है वह प्रोसेस कहलाता है पीईटी, फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट। तो आज जो हमारा ये वीडियोज रहेगा, ये वीडियो है आपका बिहार दरोगा Mains से संबंधित, जिसके प्रोसेस क्या है, क्या-क्या हमें पढ़ने चाहिए, इन सभी पर हम बात करेंगे। तो वीडियो को ध्यान से देखेंगे, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। जैसा कि आपको पता है कि बिहार दरोगा Mains में दो पेपर होते हैं, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन जो कि हिंदी रहते हैं और पेपर टू में हम जीके जीएस और उसमें मैथ रीजनिंग को भी शामिल किया जाता है। तो पहले हम बात करेंगे पेपर वन से संबंधित और पेपर वन के बारे में। पेपर वन जब हमसे एग्जाम लेता है तो वह हिंदी पेपर होता है, जिसमें कि पूरे सौ प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और ये सभी प्रश्न आपके दो नंबर के होते हैं। इस कारण से दो सौ मार्क्स के प्रश्न होंगे, यानी कि दो सौ नंबर आपको वहां पर प्राप्त होंगे। ये जो होता है हिंदी पेपर, इस पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, मगर ध्यान देना है। हिंदी पेपर जो होता है ये सौ मार्क्स के हो, सॉरी सौ प्रश्न होते हैं और दो सौ मार्क्स के होते हैं। और ये जो होता है ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर होते हैं, क्योंकि जब प्री एग्जाम होता है वहाँ पर बच्चों को जो पूरे आ, जो रिजल्ट दिए जाते हैं वो बीस गुना रिजल्ट दिए जाते हैं। तो जो हिंदी पेपर होते हैं वो उसको एलिमिनेट करने के लिए यानी कि छांटने के लिए हिंदी का पेपर कराया जाता है। तो आपको इसमें क्वालिफाई करने के लिए मात्र तीस परसेंट ध्यान रखना है, मार्क्स का तीस परसेंट लाना होता है और तब जाकर के आप पेपर वन क्वालिफाई करेंगे। और पेपर वन जब आप क्वालिफाई करते हैं तब हमारा जो पेपर टू होता है उसकी कॉपी चेक की जाती है।
अगर आपका 30% यानी कि जो क्वालिफाइंग नेचर के जो नंबर हैं वो आपके पेपर हिंदी में नहीं रहते हैं, तब आपकी कॉपी यहीं पर ख़त्म कर दी जाती है। आपके पेपर टू की कोई भी प्रश्न को चेक नहीं किया जाता है, ओएमआर चेक नहीं किया जाता है। साथ में ध्यान रखेंगे कि जो पेपर वन होते हैं इसका मेरिट लिस्ट से कोई भी संबंध नहीं है, जैसा हमने बताया कि ये सिर्फ एलिमिनेट करने के लिए होते। तो हिंदी पेपर पे ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे, बाद में हम बात करेंगे कि हिंदी को कैसे पढ़ना है और कौन से सब्जेक्ट को कैसे पढ़ना है, पहले सारे प्रोसेस समझ लेते हैं। अब हम बात करते हैं पेपर टू। पेपर टू जो है हमारा मेरिट बनाता है। पेपर टू भी सेम पेपर वन के जैसा आपके 100 प्रश्न पूछे जाएंगे और प्रत्येक प्रश्न दो नंबर के होंगे, इस कारण से आपको 200 नंबर्स प्राप्त होंगे। यहाँ पर जो होते हैं जो पेपर टू, ये इम्पॉर्टेंट होता है हमारे लिए, जो कि मेरिट बनाता है। और पेपर टू में जो पूछे जाते हैं वो समान ज्ञान, समान अध्ययन, समान विज्ञान, साथ ही साथ मैथ और रीजनिंग के भी प्रश्न शामिल किए जाते हैं। तो ये हमारा इम्पॉर्टेंट पेपर रहेगा। अगर हम बात करें कि पेपर टू में कैसे पढ़ना है और इसमें जो एक आ, बात करें कि इसमें जो निगेटिव मार्किंग्स होते हैं या नहीं, तो जैसा आपने प्री में दिया होगा, प्री में भी निगेटिव मार्किंग्स थे, उसी प्रकार से पेपर टू में भी निगेटिव होंगे और मात्र पॉइंट जीरो टू है ना, माफ करेंगे point two, zero point two number जो होते हैं ये निगेटिव के रूप में काटे जाते हैं। और जब पेपर टू आप क्वालिफाई करते हैं तो पेपर टू क्वालिफाई करने के बाद यानी कि जो टोटल रिजल्ट बनाए जाते हैं पेपर टू से, यानी कि मेंस के बाद जो रिजल्ट बनाए जाते हैं वो कुल अभ्यर्थियों का छः गुना रिजल्ट बनाता है। ठीक है, तो पेपर टू की अगर हम बात करें तो पेपर टू हमारा जब मेरिट बनाने की बात करता है तो इसमें क्या-क्या पढ़ने होते हैं, कैसे पढ़ने होंगे, इस पर चर्चा करेंगे। वीडियोज़ थोड़ा लंबा होगा पर आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा, ध्यान से समझेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें जीके जीएस में तो हिस्ट्री के प्रश्न पूछे जाते हैं, जियोग्राफी होते हैं, जियोग्राफी में इंडियन ज्योग्राफी और वर्ल्ड ज्योग्राफी दोनों होंगे। हिस्ट्री भी आपका इंडियन और वर्ल्ड हिस्ट्री दोनों होंगे। पॉलिटी हमारे साथ रहेगा। इन्वायरमेंट एक महत्वपूर्ण रोल निभाता है हमारे मेंस के एग्जाम में। इकोनॉमिक्स के रहेंगे, साइंस के प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट रहते हैं, साथ ही साथ मैथ रीजनिंग जो है ये हमारा डायरेक्ट नंबर देने का काम करता है। जो भी मैथ और रीजनिंग को अगर सही ढंग से बना लेते हैं, इसके कुल 20 प्रश्न पूछे जाएंगे।
लगभग पूरे 20 प्रश्न मैथ और रीजनिंग मिला करके पूछे जाते हैं। और ये अगर आप प्रश्न को बनाते हैं तो करीब अगर आप 17 से 18 मार्क्स इधर से उठाते हैं तब आपका बाकी के अन्य सभी सब्जेक्ट आपको आसान कर देगा क्वालिफाइंग के लिए। अब उसके बाद एक हमने यहाँ पर लिखा है करंट अफेयर्स, इस पे बाद में चर्चा करेंगे। अब हम एक एक करके सभी सब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे। हिस्ट्री जो होता है हम इसको एक अलग से आप लोगों के लिए हर एक सब्जेक्ट का कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स जो होंगे उसके वीडियोज आपको प्रोवाइड कराएंगे, आप उसे ज़रूर देखेंगे। एक सभी जो आपको बुक्स जो प्रेफर किया जाता है उन सभी बुक्स के साथ साथ कुछ हट कर के जो प्रश्न आजकल जो ट्रेंड्स में चल रहे हैं उन सभी को शामिल करके आपको छोटे-छोटे वीडियोज हम प्रोवाइड कराएंगे हर एक सब्जेक्ट का, उसे आप ज़रूर देखा करेंगे। वो वीडियोज़ देखने के बाद आपको किसी अन्य बुक की जो मटेरियल्स आप कलेक्ट करते हैं वो आपको हम एक जगह कलेक्ट करके देंगे, किसी अन्य फिर आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगा। अब बात करते हैं हम साइंस की, तो साइंस के जो प्रश्न रहेंगे वो 15 से 20 प्रश्न ये देगा, 20 प्रश्न ये और 20 लगभग ये, ये दोनों हमारा मोस्ट इम्पॉर्टेंट काम करता है। उसके बाद आते हैं हिस्ट्री के, जो कि 10 से 15 प्रश्न पूछे जाएंगे। ज्योग्राफी लगभग 10 प्रश्न होते हैं। उसी प्रकार से पॉलिटी भी 10 से 15 प्रश्नों के बीच का रहता है और इन्वायरमेंट करीब 5 प्रश्न आपको देखने के लिए मिलेंगे। इकोनॉमिक्स के भी लगभग 5 प्रश्न, 5 से 10 देखने के लिए मिलता है। इस बार जैसा कि आपने अगर इस बार पीटी दिया होगा तो पीटी में आपने देखा होगा कि आउट ऑफ सिलेबस जो Bpssc सिलेबस देता है उस सिलेबस से हटके भी कुछ प्रश्न थे, जैसे समाज शास्त्र के प्रश्न थे, कुछ साइकोलॉजिकल प्रश्न थे। तो इस उम्मीद में, क्योंकि Bpssc के पास ये एक थोड़ी सी अधिकार होता है कि वो बच्चों को देखते हुए प्रश्न को और पैटर्न को बदल सकता है एट अ टाइम, एग्जाम के टाइम। तो इस कारण से ध्यान रखते हुए हम लोगों ने इस बार करंट अफेयर्स को भी शामिल किया है और उम्मीद है कि करंट अफेयर्स भी 5 से 10 प्रश्न तक पूछे जा सकते हैं, क्योंकि जैसा पीटी में कहा गया था पिछले बार जब एग्जाम हुई थी उसमें लगभग 25 से 30 प्रश्न अलग-अलग शिफ्टों में देखने के लिए मिला था जो कि करंट के थे, जो कि इस बार के एग्जाम में करीब 10 से 15 प्रश्नों के बीच में ही करंट अफेयर्स को शामिल किया गया। तो इसी पैटर्न को अगर समझा जाए तो हम इस उम्मीद में ना बैठेंगे कि करंट नहीं पूछता है, तो आप करंट पे भी ध्यान जरूर देंगे। एग्जाम के टाइम जाने से पहले 15 दिन 10 दिन पहले एक बार करंट को जरूर पढ़ करके रिवाइज करके जरूर जाएंगे।
उसके बाद अब ज़रूरत पड़ता है ये सब्जेक्ट तो हम पढ़ेंगे, आपको हम पढ़ाएंगे और आप पढ़ भी रहे हैं, इन सभी सब्जेक्ट को इम्पॉर्टेंट रूप से पढ़ेंगे। अब हम इसको पास कैसे करेंगे, इसकी आदत कैसे बनाएंगे, तो इसके लिए क्या करना है कि हमें पर डे कम से कम पर डे एक टेस्ट पेपर तो ज़रूर लगाना चाहिए। एक टेस्ट पेपर अगर हम डेली लगाते हैं, साथ ही साथ जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो जो भी एग्जाम हुए हैं, बिहार दरोगा Mains का हो, बिहार दरोगा प्री का हो या Bpssc के जो प्रश्न होते हैं, इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को आप ज़रूर लगा के रखेंगे। Bpssc कहने का मतलब मेरा ये है कि बिहार को छोड़ करके बिहार जो स्पेशल तीस पैंतीस प्रश्न पूछे जाते हैं उसको छोड़ करके बाकी अन्य सभी जो प्रश्न होते हैं उसे आप ज़रूर सॉल्व करें। बिहार स्पेशल भी एक दो प्रश्न कभी-कभी पूछे जाते हैं तो उसे भी आप बना के रखें तो और भी बेहतर होगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ। साथ ही साथ टेस्ट पेपर और प्रैक्टिस सेट आप डेली लगाएं। और बात रही कि ये कहाँ से लगाएं, कैसे लगाएं, तो टेस्ट पेपर या प्रैक्टिस सेट के मार्केट में बहुत सारे बुक्स आते हैं। आप किसी भी, किसी का भी हो, किसी भी पब्लिकेशन का हो या फिर ऑनलाइन कोई भी चैनल, कोई भी प्लेटफॉर्म अगर आपको वो आ, टेस्ट पेपर प्रोवाइड कराता है तो हमारा प्रयास ये होना चाहिए कि डेली एक पेपर जहाँ से मिले, जिधर से मिले, उसे हम सॉल्व करेंगे। इससे एक बेहतर ये होता है कि आपको सबसे पहले एग्ज़ाम हॉल में बैठ कर के जो एक प्रेशर होता है पेपर का वो सॉल्व होगा और आपकी क्षमता विकसित होगी कि आप कौन से टॉपिक्स पे किस सब्जेक्ट के किस चैप्टर में आपको प्रॉब्लम होती है उसको आप फिर से सॉल्व कर सकते हैं, उस पर ज़्यादा बेहतर ध्यान दे सकते हैं। साथ ही साथ जब हम प्रैक्टिस सेट करते हैं तो टाइम मैनेजमेंट की एक जो प्रॉब्लम होती है वह भी हमारा सॉल्व हो जाता है, क्योंकि इस बार जो हमारे मेंस में पूछे जाएंगे वो 20 प्रश्न मैथ और रीजनिंग के होंगे, तो यहाँ पर प्रश्न और टाइम मायने रखता है। बात करते हैं अब कुछ बुक्स की, हम बात करेंगे कि किसके लिए कौन सी बुक पढ़ें। सबसे पहले थोड़ी सी बात कर लेते हैं हिंदी पेपर के लिए। तो हिंदी पेपर में हम लोगों ने जाना कि ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर के होते हैं, तो हिंदी की पढ़ाई के लिए आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है। आप कुछ संभावित जो चैप्टर हैं इसके बारे में हम अलग से आपको एक वीडियो बनाएंगे जिसमें इन सभी सब्जेक्ट के कौन-कौन से चैप्टर आपको पढ़ने चाहिए, हिंदी के कौन-कौन से चैप्टर आपको पढ़ने चाहिए, इन सभी पे आपको एक वीडियो हम प्रोवाइड कराएंगे, उसे आप ज़रूर देख लेंगे। जितने भी संभावित जो प्रश्न होंगे या चैप्टर होते हैं उसे आप सिर्फ पढ़ करके रखेंगे, बाकी ज़्यादा कुछ नहीं। और ये ज़्यादा पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है, आप एग्जाम से एक महीना पहले अगर इसकी प्रैक्टिस आपने शुरू कर दिया तो बेहतर होगा। हमें जो मेन ध्यान देना है इस पर ध्यान देना है, मगर इसे भी इग्नोर नहीं मारना है, ठीक है। अब बुक की बात करें तो बुक की अगर बात किया जाए तो जो कॉमन जो बुक होते हैं आप लूसेंट फॉलो कर सकते हैं, क्रॉन फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर मैं कुछ लिस्ट दे रहा हूँ, आप इसे ज़रूर फॉलो करेंगे। लूसेंट की जो समान अध्ययन की भी आता है जीके का, और एक आता है लूसेंट का साइंस का। ये दोनों बुक आप बेहतर तरह से पढ़ते हैं तो आपको अच्छा रिजल्ट यहाँ से देखने के लिए मिलता है। साथ ही साथ लूसेंट के साथ क्रॉन को आप पढ़ते हैं तो क्रॉन जो होता है ये आपको थोड़ी गहराई के साथ यहाँ पर डिटेल्स में दिया गया है। जो कुछ भी अगर लूसेंट से छूटेगा वो क्रॉन में बेहतर से बेहतर दिखाई देता है। उसके बाद कुछ बुक और आप ध्यान में रखें तो घटना चक्र की बुक आती है अलग-अलग सब्जेक्ट वाइज, जो कि जितने भी पीसीएस लेवल के एग्जाम होते हैं उसके प्रश्नों को वहां पर संकलित और कुछ डिटेल्स में दिए रहते हैं। तो आप घटना चक्र के प्रश्न को ज़रूर पढ़ें, उसके जो डिटेल्स दिए रहते हैं उसको ज़रूर पढ़ें। ये तीन बुक आप कॉमन और ये जो साइंस है इतना आप कवर कर लेते हैं, इन सभी के जो भी सब्जेक्ट हैं चैप्टर हैं, तो बेहतर रिजल्ट आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद अगर कुछ और आपको पढ़ना है, कुछ इन तीन के बाद आप, आपके पास अगर टाइम है तो आप दृष्टि की बुक आती है, अलग-अलग उसके भी सब्जेक्ट हैं, दृष्टि की आप बुक पढ़ सकते हैं। एक आता है एनसीईआरटी सार संग्रह। एनसीईआरटी सार संग्रह जो कि महेश कुमार वर्णवाल जी का बुक है, इसमें भी आपको बेहतर से बेहतर वन लाइनर प्रश्न दिए गए हैं और पिछली बार जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें इसके प्रश्न बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिले थे, तो आप इसे भी पढ़ सकते हैं। और ज़्यादा टाइम मिले तब आप इसको फॉलो करें, बाकी कम समय है तो आप इतना ज़रूर करके रखें। और प्रैक्टिस सेट को तो छोड़ना ही नहीं है, डेली पर डे एक टाइम के अनुसार डेली जहाँ से भी हो, जिधर भी हो, जिस पब्लिकेशन का हो, जिस ऑनलाइन साइट का हो, जिस चैनल पे वो मिले, वहाँ से एक प्रैक्टिस सेट ज़रूर लगाएंगे। तो ये सभी बात हमने किया है बिहार दरोगा Mains के लिए।
आशा करेंगे कि आपको ये वीडियो पसंद आए होंगे और आपके एग्जाम के लिए ये मददगार रहे होंगे। तो इसी प्रकार से हमारे साथ बने रहें और वीडियो को पसंद आने पर लाइक, शेयर और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें स्टडी ग्रुप में और लोगों को बताएं। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। तो मिलेंगे अगले वीडियोज़ में। आज के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।